INFORMATION CENTRE में आपका स्वागत है। जापान में रिकॉर्ड इंटरनेट स्पीड टेस्टिंग के दौरान 319 tb प्रति सेकंड की स्पीड मिली। जापान के National Institute of Information and Communication Technology की लैब में हुई टेस्टिंग के दौरान इंटरनेट की स्पीड 319 टेराबाइट्स प्रति सेकंड आई है। इस स्पीड ने अब तक के सभी रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। इससे पहले एक टेस्ट में ये स्पीड 178 टेराबाइट प्रति सेकंड आई थी। बता दें कि वन tb में 1024 जीबी होते हैं। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा भी 440 गीगाबाइट प्रति सेकंड की इंटरनेट स्पीड का इस्तेमाल करती है। इसके लिए ऑप्टिकल फाइबर केबल में ही कुछ बदलाव किए गए हैं। जापान की लैब में हासिल हुई इंटरनेट की स्पीड से बड़ी से बड़ी फाइल को सेकंडों में डाउनलोड किया जा सकता है। ये स्पीड दुनिया भर में सबसे अधिक है। इसकी स्पीड का अंदाज़ा आप इस तरह से लगा सकते हैं कि स्पीड से एक मिनट में तीन लाख से भी अधिक फिल्मों को डाउनलोड की जा सकती है। रिसर्च के मुताबिक मौजूदा ऑप्टिकल फाइबर केबल में ही कुछ ज़रूरी चीज़ों के बदलाव से इस स्पीड को पाया जा सकता है। इसमें लागत भी कम आती है। जापान की लैब ने भी इस स्पीड को पाने के लिए ऑप्टिकल फाइबर केबल का इस्तेमाल किया है। जापान की लैब में किए गए इस टेस्ट को रिपोर्ट को पिछले माह International Conference on Optical Fibre Communication में पेश किया गया था। इसमें बताया गया है कि इसके लिए एन आई आई सी टी ने तीन हज़ार एक किलोमीटर लंबा का एक ट्रांसमिशन तैयार किया था। हालाँकि इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि इसको हकीकत में बनाने के लिए अब भी काफ़ी कुछ किया जाना होगा। इस स्पीड को पाने के लिए शोधकर्ताओं ने खास धातु से बने एम्पलीफायर और अलग अलग वेवलेंथ के लिए पाँच सौ बावन चैनल कॉम लेजर का इस्तेमाल किया था। टीम को लगता है कि इससे भी ज़्यादा इंटरनेट स्पीड को हासिल किया जा सकता है। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक और शेयर करना ना भूलें।